हेलो नमस्कार साथियों, स्वागत है आपके अपने चैनल Railways Crackers में आपका। फ्रेंड्स, रेलवे सुरक्षा बल अर्थात RPF 2020 की जो ऑनलाइन प्रक्रिया होगी, इसको आवेदन कैसे करना है, संपूर्ण भर्ती प्रक्रिया बताऊंगा। ऑल इंडिया अप्लाई है फ्रेंड्स, इसको बताना बताना चाहता हूं मैं। और ये हिंदी में पूरी डिस्क्रिप्शंस होगी और कैसे भरते हैं RPF का ऑनलाइन फॉर्म, पूरी जानकारी मिलेगी आपको स्टेप बाय स्टेप। तो चलिए फ्रेंड्स, देर न करते हुए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। और स्टार्ट करने से पहले छोटी सी विनती, अगर आप RPF की कोई भी एग्ज़ाम की प्रिपरेशन कर रहे हो या उसकी कोई भी एग्ज़ाम देने की सोच रहे हो तो चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो जो फ्रेंड्स भर्ती प्रक्रिया होती है वो कैसे भरते हैं हम लोग जानकारी लेंगे इस वीडियो के माध्यम से। रेलवे सुरक्षा बल भर्ती ऑनलाइन आवेदन RPF भर्ती 2020-21 ऑनलाइन एप्लीकेशन इन हिंदी। नीचे आते हैं फ्रेंड्स, रेलवे सुरक्षा बल भर्ती RPF भर्ती प्रोग्राम देख सकते हो, वेबसाइट का लिंक है यहाँ पर। ऑनलाइन भर्ती परीक्षा जो है आवेदन सुरक्षा रेलवे सुरक्षा बल भर्ती RPF भर्ती 2020-21 संपूर्ण जानकारी मिलेगी। सुरक्षा बल के लिए आवेदन प्रक्रिया कैसे भरना है, आवेदन का संशोधन कैसे करना है, अमान्य आवेदन अस्वीकृति आवेदन के कारण क्या है, पूरी जानकारी मिलेगी इस वीडियो के माध्यम से। देखिए, रेलवे सुरक्षा बल भर्ती आवेदन कैसे करना है, तो इस पर देखिए पुष्टि करने के लिए अपने चेक बॉक्स पर क्लिक करके स्पष्ट रूप से निर्देशों को पढ़ और समझ लीजिए। याद याद रखिए होता क्या है, रेलवे सुरक्षा बल के ऑनलाइन क्लिक करने पर क्लिक करते ही हमें एक पेज ओपन होता है, उसमें पुष्टि करने के लिए, वो बात को पुष्टि करने के लिए एक पेज ओपन होता है जिसमें बताया जाता है कि फ्रेंड्स निर्देशों को पढ़ और समझ लीजिए उसके चेक बॉक्स पर टिक करके अपना, उसके बाद नाम, रजिस्ट्री, जन्मतिथि और पिता का नाम, माँ का नाम, आधार संख्या वैकल्पिक है, वैकल्पिक अर्थात ऑप्शनल है, राज्य संघ, राज्य श्रेणी, शिक्षा बोर्ड, 10वीं मैट्रिक या रोल नंबर, रोल संख्या, 10वीं मैट्रिक, मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी, पास करने का वर्ष दर्ज करें और फिर पंजीकरण के लिए जमा करें। पंजीकरण के लिए जमा करने से पहले सुनिश्चित करें कि सभी जानकारी सही है, क्योंकि पंजीकरण जो है ना के लिए प्रस्तुत विवरण बाद में नहीं बदला जा सकता। तो फ्रेंड्स उसके बाद आता है क्या करना है हमें। देखिए फ्रेंड्स, इस सब चीज़ भरने के बाद सुनिश्चित करना होता है कि सही जानकारी है नहीं, क्योंकि पंजीकरण के लिए प्रस्तुत विवरण बाद में नहीं बदले जा सकते हैं। पंजीकरण जो है फॉर्म जमा करने पर पंजीकरण संख्या और पासवर्ड अभ्यर्थियों को प्रदर्शित किया जाता है। इसके अलावा ओटीपी वन टाइम पासवर्ड बोलते हैं उसको पंजीकृत मोबाइल नंबर पर भेजा जाता है। इसके अलावा पंजीकरण विवरण के साथ ईमेल भी भेजा जाएगा। अभ्यर्थी को ईमेल और मोबाइल से ओटीपी प्राप्त करें और फिर आवेदन भरने और भुगतान करने के लिए आगे बढ़ने के लिए लॉगिन करें। अभ्यर्थियों को भर्ती प्रक्रिया के बाद के संदर्भ के लिए अपना पंजीकरण संख्या नोट और सुरक्षित संरक्षित करें। केंद्रीय भर्ती समिति पंजीकरण संख्या मांगने के किसी भी अनुरोध को स्वीकार नहीं करेगी। आवेदन के ऑनलाइन प्रारूप में शैक्षिक योग्यता, लिंग, धर्म, ESM और अल्पसंख्यक आर्थिक रूप से पिछड़ा वर्ग, आयु में छूट, पात्रता श्रेणी लागू होने और अन्य विवरण के क्षेत्र हैं।
उपयुक्त आवेदन विवरण पूरा करने पर अभ्यर्थियों को भुगतान मोड का चयन करने के लिए भुगतान पृष्ठ पर जो है ना निर्देशित किया जाएगा, अर्थात बैंक या ऑनलाइन, बैंक ऑनलाइन, अन्य मोड चालान के लिए भी बैंक शाखा है या डाकघर चालान और भुगतान प्रक्रिया को पूरा किया जाएगा। कृपया प्रत्येक भुगतान विधि के लिए निर्दिष्ट अंतिम तिथि और समय नोट करें और समय पर आवेदन जमा करें। ऑनलाइन भुगतान के मामले में अभ्यर्थियों को अतिरिक्त विवरण भरने के लिए जो संभवतः ही आवेदन के भाग दो पर निर्देशित किया जाएगा, जो बैंक ऑफलाइन मोड के माध्यम से भुगतान पुष्टि में लगभग एक घंटे समय लग सकता है और इसलिए बताया जाता है उन्हें साठ मिनट के बाद फिर से लॉगिन करनी होगी। भुगतान की स्थिति की पुष्टि करनी करनी होगी। देखिए होता क्या है, जब भी हम लोग ऑनलाइन कोई भी ट्रांजैक्शन करते हैं या ऑनलाइन फॉर्म भरते हैं तो कभी-कभी नेटवर्क के बिज़ी होने की वजह से क्या होता है कि हमारा पैसा चला जाता है लेकिन फॉर्म फिल नहीं हो पाता। इसी के लिए ये सारी की सारी इन्फॉर्मेशन मैं बता रहा हूँ कि एक बार अच्छे से एक बार समझ लोगे तो आप कैसे भरते हो फॉर्म, वो जानकारी आपके अंदर आ जाएगी, तो आप कभी भी किसी भी फॉर्म को भरने से ना कतराओगे, आराम से उस फॉर्म को भर पाओगे। डॉक्टर डाकघर भुगतान के मामले में भुगतान पुष्टि के लिए समय अवधि चौबीस घंटे से अड़तालीस घंटे तक हो सकती है। पुष्टि स्थिति देखिए, पुष्टि स्थिति प्राप्त करने पर अभ्यर्थी आवेदन के शेष भाग भाग तीन को भरना शुरू करेंगे। अभ्यर्थी को आवेदन ऑनलाइन आवेदन में लाभार्थी खाते का ब्यौरा जैसे लाभार्थी का नाम, बैंक का नाम, खाता संख्या और A F I I F S C code देना होगा, जिनमें से वे धन वापसी प्राप्त करना चाहते हैं। इसीलिए फ्रेंड्स बता रहा हूँ फ्रेंड्स, RPF कांस्टेबल एंसिलरी की भी मैंने ऐसी ही तैयारी कराई थी। जो बच्चों का चार सौ रुपये नहीं आए हैं, ढाई सौ रुपये नहीं आए हैं, तो मैं बता रहा हूँ फ्रेंड्स चार सौ रुपये जो है ना, चार सौ रुपये अभी तक नहीं आए हैं, तो क्या करना है मैंने बार बार बताया है आपको, ठीक है। एक बार आरटीआई फाइल कर सकते हो आप, नहीं तो हेल्प डेस्क में जाके RPF के ऑफिशियल वेबसाइट पर हेल्प डेस्क है, वहाँ पर आप जाके बता दीजिएगा कि मेरा पैसा नहीं आया है, उसकी सॉल्यूशन वहाँ पर बता दी जाएगी। देखिए आवेदन के भाग तीन, शैक्षिक योग्यता का विवरण, समूह का चुनाव, क्षेत्र, RPF की वरीयता, सभी सीबीटी आदि के लिए परीक्षा का परीक्षा माध्यम का चुनाव। क्षेत्र आरपीएसएफ का विकल्प, अभ्यर्थी समूह का चयन करेगा और उस समय में आने वाली वाले क्षेत्रीय रेलवे की अपनी प्राथमिकता को इंगित करेगा। समूह ई और एफ को छोड़कर ग्रुप ई और एफ का चयन करने वाले अभ्यर्थियों के पास केवल क्रमशः एनएफ रेलवे और आरपीएसएफ का विकल्प होगा। एक बार समूह का चयन करने के बाद अभ्यर्थियों को केवल उस समूह विशेष समूह की रिक्तियों के लिए पात्र माना जाएगा। देखिए फ्रेंड्स, इस वीडियो में मैं बताने योग्य बहुत सारी बातें हैं, अगर आप वीडियो को स्किप करोगे तो बहुत सारी बातें जो है ना मिस कर पाओगे, मिस कर जाओगे। तो फ्रेंड्स इसलिए बता रहा हूँ फ्रेंड्स, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ से भी पढ़ सकते हो। लेकिन सबसे अच्छा बात है कि एक बार पढ़ लोगे तो आप कभी भी RPF के फॉर्म में गलती नहीं करोगे।
सीबीटी के लिए परीक्षा भाषा का विकल्प क्या होता है? अभ्यर्थी के पास कंप्यूटर आधारित टेस्ट अर्थात सीबीटी कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट के लिए निम्नलिखित भाषाई विकल्प होंगे, जिनमें से उन्हें किसी एक को भी को भी चुनना होगा। हिंदी, अंग्रेजी, उर्दू उर्दू, तमिल, तेलुगु, कोंकणी, मलयालम, कन्नड़, मराठी, गुजराती, बंगाली, उड़िया, पंजाबी, असमिया और मणिपुरी, ये सारी के सारी भाषाओं में सीबीटी एग्जाम्स कंडक्ट किए जाते हैं। रंगीन फोटोग्राफ अपलोड करने हैं तो अपलोड फोटो टैब का चयन करें और अपनी हाल की रंगीन फ़ोटो अपलोड करें। फ़ोटो निम्नलिखित आवश्यकताओं को पूरी कर सकती है, पूरा करती होगी। तो आपने बहुत बार फॉर्म को भरते समय अपने फ़ोटो को अपलोड किया है, तो फ़ोटो का जो साइज़ है किस डीपीआई में होना चाहिए, जेपीजी या जेपीईजी फॉर्मेट में होना चाहिए, पीएनजी फॉर्मेट में होना चाहिए, सारी जानकारी मिलती है आपको जब भी आप फॉर्म भरते हो तो। ठीक है, नीचे आते हैं, बताते हैं फ्रेंड्स अनुसूचित जनजाति के लिए जो भी है लाभ उठाने के लिए ये सारे के सारे जो ये फोटोग्राफ्स के बारे में। ऑनलाइन आवेदन का संशोधन याद रखिए friends, amendment in online RPF registration. Online आवेदन को अंतिम रूप से जमा करने के बाद यदि अभ्यर्थी आवेदन में अनजान त्रुटियों को सही करने के लिए मामूली परिवर्तन करना चाहते हैं तो राज्य ईमेल या मोबाइल नंबर के अलावा अन्य डे, डे, डेटा में सुधार के लिए संशोधन शुल्क दो सौ पचास रुपये का भुगतान करने करके किया जा सकता है। तो इसीलिए मैं बता रहा हूँ फ्रेंड्स, जब भी आप ऑनलाइन आवेदन करें उसमें गलती मत करें, पूरा रिलैक्स होकर फॉर्म भरें, क्योंकि वो लास्ट में भी आपको बताता है कि रिव्यू करने के बाद भी कि आप फॉर्म सही से भर रहे हो नहीं, तभी आपको नेक्स्ट पेज में सबमिट करने के लिए देता है, नहीं तो अदरवाइज़ आपको नहीं देता है। इसीलिए मैं बताता हूँ फ्रेंड्स, जब भी आप फॉर्म भरें, फॉर्म का संशोधन करने की आवश्यकता ना पड़े ऐसा काम करें, क्योंकि अगर आप फॉर्म अच्छे से नहीं भरते हो तो आपको संशोधन करने की आवश्यकता भी पड़ सकती है। अभ्यर्थियों को यह सुनिश्चित करने के लिए चेतावनी दी जाती है कि यदि वे अपने आवेदन को संशोधित करना चाहते हैं तो उन्हें सलाह दी जाती है कि आवेदन ऑनलाइन आवेदन भरने की समाप्ति तिथि अपर्याप्त समय के से पहले अपनी अच्छी तरह से कार्य करें। यदि अं-, अंतिम मिनट की भीड़ के कारण संशोधन प्रयास किसी भी स्तर पर विफल रहता है तो संशोधन को सेव या समय में सबमिट नहीं किया जा गया तो आवेदन में प्रस्तुत की गई पूर्व सूचना पर विचार किया जाएगा और इस विषय पर कोई पत्राचार नहीं किया जाएगा। बहुत ही इंपॉर्टेंट बात है, बार बार समझा रहा हूँ फ्रेंड्स कि अगर आप फॉर्म भरते के समय अगर आप पूरा इंस्ट्रक्शन या पूरा नोटिफिकेशन अच्छे से नहीं पढ़ते हो, ज़बरदस्ती अपने आवेश में आकर फॉर्म भरते हो तो आपका ये लॉस होता है। आवेदन के संशोधन की प्रक्रिया, जो भी आवेदन के संशोधन की प्रक्रिया इस प्रकार के हैं। ई ई ऑनलाइन ई आवेदन लिंक आपको मिल जाएगा। संशोधन आवेदन लिंक पर क्लिक करना होता है, पंजीकरण संख्या या पासवर्ड नंबर पर लॉगिन करना होता है। तो उसके बाद वास्तविक परीक्षा शुल्क भुगतान तिथि और समय के भीतर अच्छी तरह से हो गया यानी इसको चेक करना होता है। भुगतान करने के बाद पंजीकरण संख्या और पासवर्ड का उपयोग करके लॉगिन करें, फिर दिए गए निर्देशों के अनुसार किए गए परिवर्तनों के साथ आगे बढ़ें और आवेदन जमा करें। रिकॉर्ड के लिए आवेदन नवीनतम आवेदन के प्रिंट आउट को सुरक्षित रखें।
रेलवे सुरक्षा बल भर्ती ऑनलाइन आवेदन दस्तावेज, ये क्या है ऑनलाइन आवेदन दस्तावेज के बारे में? तो उम्र के प्रमाण पत्र आपको देने पड़ते हैं दसवीं के या फिर मैट्रिक के प्रमाण पत्र। इसमें प्रमाण पत्र किस प्रकार से मिलेगा आपको? टेंथ के मार्कशीट या एडमिट में आपका मा जो है ना एज प्रूफ होता है। शैक्षिक योग्यता के साक्ष्य के रूप में दसवीं मैट्रिक प्रमाण पत्र। देखिए प्रमाण पत्र उम्र के हिसाब से प्रमाण पत्र क्यों मांगा जाता है दसवीं में? क्योंकि जो उसमें एज होती है ना, एज जो भी आपका एज होगा उसमें मेंशन किया रहता है, वो भी क्लियर कट। ये नहीं कि आपको कहीं से उठा कर डाल देता है मार्कशीट में या एडमिट में तो आप वहाँ से भर लेते हो, नहीं ऐसा कुछ नहीं होता, वहाँ पर पूरी क्लियर कट दिया जाता है। नेक्स्ट बात करें, यहाँ पर देखते हैं केंद्र सरकार के तहत रोजगार के लिए निर्धारित प्रारूप में जाति प्रमाण पत्र आपके है, ये अजा अजा अप, अप, अपी वर्ग अभ्यर्थियों के लिए, तो ये पुरुष होने के लिए निर्वहन प्रमाण पत्र, ये सारे के सारी चीज़ें जो है ना आपको फॉर्म भरने के समय लगती है। ऑनलाइन आवेदन निरस्त होने के कारण क्या है? ऑनलाइन आवेदन निरस्त का अर्थात होता है फ्रेंड्स रिजेक्ट होने के कारण क्या है। देखिए रेलवे भर्ती परीक्षा जो सुरक्षा बल भर्ती जो ऑनलाइन आवेदन निम्नलिखित आधार पर अस्वीकार की जा सकती, काले या सफ़ेद फोटो, टोपी के साथ फोटो या चश्मा के साथ कारण पहनने के कारण अमान्य फोटो, फोटो जो डिफिगर छोटे आकार पूर्ण पूर्ण शरीर जो होते हैं, पूर्ण छोटे आकार पूर्ण शरीर चेहरे के केवल एक भाग दृश्य से हो, अपरिचित फोटो, फोटो की फोटोस्टेट प्रतिलिपि, सामूहिक फोटो, नाम और तारीख के बिना फोटो और अभ्यर्थी के अन्य लोगों के बीच फोटो। तो ये प्रॉब्लम हो जाती है, निरस्त करने का कारण बनता है। उसके बाद मैं बता दूं फ्रेंड्स, एकाधिक आवेदन के मामले में भी सभी आवेदन आविष्कार अस्वीकार कर दिए जाते हैं। ऐसे अभ्यर्थियों को भविष्य की परीक्षाओं में बैठने से वंचित कर दिया जाता है। केंद्रीय भर्ती समिति द्वारा देखी गई कोई अन्य अनियमितता जिसे अमान्य करार दिया गया है, उसमें भी आपके रिजेक्शन के भी कारण बन सकते हैं। यदि आवेदन अस्वीकार कर दिया गया तो अभ्यर्थी अस्वीकार करने का कारण और अपनी स्थिति वेबसाइट पर ऑनलाइन देख पाएंगे, जो कि अंतिम और बाध्यकारी है, और इस विषय पर कोई पत्राचार नहीं किया जाएगा। आवेदन अस्वीकार होने का परीक्षा शुल्क पर वापस नहीं किया जाएगा। अभ्यर्थियों को उनके उनके पंजीकृत मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी पर एसएमएस और ईमेल अलर्ट भी भेज दिए जाएंगे, जैसा कि उन्हें उनके ऑनलाइन आवेदन में दर्शाया गया है। अभ्यर्थियों को डाक द्वारा सूचित नहीं किया जाता है। देखिए फ्रेंड्स, आपको बता दूं ये जो ऑनलाइन आवेदन निरस्त होने के अन्य आधार कौन-कौन से हैं, तो देखिए अदर रीजंस हैं for rejection of RPF registration. आवेदन पत्र में कोई गलत जानकारी, किसी योग्यता माप मानदंड की पूर्ति नहीं होना, अभ्यर्थी द्वारा आवेदन में उचित स्थान पर घोषणाएं न करना, अपूर्ण आवेदन, आयु वर्ग के तहत अभ्यर्थियों की आयु फॉर्म में घोषणा के अनुसार न होना, अभ्यर्थियों को आवेदन जमा करने की समाप्ति तिथि पर पर आवश्यक शैक्षिक योग्यता नहीं होना।
देखिए अब बात करते हैं फ्रेंड्स, अभी शुल्क क्या लगता है, शुल्क के बारे में बात करेंगे। सीबीटी में उपस्थित होने के लिए क्रमशः आपको चार सौ रुपये देने पड़ते हैं, ठीक है। पाँच सौ रुपये शुल्क लगते हैं, पाँच सौ रुपये आपको शुल्क जो है उसमें आपको चार सौ रुपये वापस किए जाते हैं और जिसका ढाई सौ रुपये है उसको ढाई सौ रुपये पूरे वापस किए जाते हैं। अधिसूचित रिक्तियों को रद्द करने की स्थिति में परीक्षा शुल्क वापस नहीं किया जाएगा। देखिए मान लीजिए अगर रिक्तियां जो भी निकाली गई हैं अगर उसको रद्द किया जाता है किसी भी कारणवश तो आपके जो पैसे हैं वापस नहीं किए जाते हैं। नीचे आते हैं फ्रेंड्स, उसके बारे में बात करते हैं। देखिए एग्जामिनेशन फ़ी क्या है, मोड ऑफ पेमेंट एग्जामिनेशन, तो इंटरनेट बैंकिंग, डेबिट कार्ड और उसके माध्यम से ऑनलाइन शुल्क आवेदन, अब ऑफलाइन शुल्क भुगतान एसबीआई की किसी भी शाखा से एसबीआई के बैंक चालान द्वारा भुगतान द्वारा, ये सारी की सारी जो शाखाएं हैं जिसमें आप भुगतान कर सकते हो, फॉर्म के भरने के लिए पैसे यहाँ पर लगा सकते हो। तो फ्रेंड्स कैसा लगा वीडियो ज़रूर कमेंट करके बताइए और इसी टाइप के वीडियो पाने के लिए हमें हमसे कांटेक्ट करके ज़रूर रखिएगा, ताकि मैं आपको बता सकूं फ्रेंड्स कि किसी भी फॉर्म को भरने से पहले एक बार ज़रूर विजिट करिए हमारे चैनल पर। चलिए फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम। और याद रखिए फ्रेंड्स इसका वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, ठीक है। तो ये वेबसाइट का लिंक जहाँ से आपको पूरी डिटेल मिल जाएगी। मिलते हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, धन्यवाद।